एक सीनियर Intelligence Officer के खिलाफ मामला Disproportionate एसेट का, और मामला लाखों का नहीं बल्कि करोड़ों का। सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन ने एक केस रजिस्टर किया है senior Intelligence Officer Directorate of Revenue Intelligence Aizawl Regional Unit के खिलाफ कि उनके पास से बहत्तर लाख सत्ताईस हज़ार सात सौ अड़सठ रुपए के एसेट्स जो हैं वो बरामद किए गए हैं। और ये बताया जा रहा है कि उनकी इनकम के अगेंस्ट अगर देखा जाए तो 80% ज़्यादा के ये एसेट्स जो हैं उनके पास मौजूद थे। ये इल्ज़ाम लगाया गया कि जनवरी 2014 से लेकर मई 2021 तक उन्होंने कई सारे मूवेबल और इमूवेबल प्रॉपर्टी बनाई, उसके अलावा एसेट्स इकट्ठे किए, जिसकी टोटल कीमत एक करोड़ बतालीस लाख इकहत्तर हज़ार चार सौ सैंतालीस बताई जा रही है। इस एसेट्स में क्या-क्या उनके पास था ये आपको बता दें, जिसका सबूत जो है वो CBI को मिला है। उसमें बताया जा रहा है कि 3 होमस्टेड लैंड्स कंगपोकी मणिपुर में उनके पास थी, उसके अलावा 2 आरसीसी बिल्डिंग्स इम्फाल ईस्ट और ऐजवाल में उनके पास थी। बैंक बैलेंस उनके अपने अकाउंट में भी पैसे थे, उनके अपने नाम से जो बैंक अकाउंट था उसमें भी, और उसके साथ ही में उनकी पत्नी के अकाउंट में भी जो पैसे बरामद हुए हैं वो सारे मिलाकर उनके फ़िलहाल जो उनके पास इनकम अवेलेबल थी वो 72 लाख से ऊपर की बताई जा रही है। और साथ ही में सोर्स ऑफ इनकम इन 72 लाख के एसेट्स का जो है इस समय उसका कोई रिकॉर्ड नहीं है, यानी कि ये नहीं पता किया जा सका कि ये अमाउंट आया तो आया कहाँ से। इसके चलते जब सर्चेस कंडक्ट की गई उनके ऑफिसेज में और रेजिडेंशियल एरिया, रेजिडेंशियल प्रेमिसेस में, तो ऐजवाल और इम्फाल दोनों जगहों पर जहां पर उनके घर थे वहां पर ये सर्चेस कंडक्ट की गई, जिस जहां से डॉक्यूमेंट्स बरामद किए गए हैं जो लैंड थी उसकी परचेज के, उसके अलावा जो बैंक अकाउंट्स हैं उनकी डिटेल्स वहां से मालूम चली है। वेरियस इंश्योरेंस पॉलिसीज़ उनके पास जो थी वो मिली हैं, लग्जूरियस हाउस होल्ड आर्टिकल्स और अन्य इंक्रिमिनेटिंग डॉक्यूमेंट्स जो थे वो उनके घर से बरामद किए गए हैं। CBI ने इस मामले में सीनियर Intelligence Officer के खिलाफ केस तो रजिस्टर कर दिया है Disproportionate एसेट्स का, लेकिन अभी भी सर्चेस कंटिन्यू चल रही हैं और उसके अलावा और भी इन्वेस्टिगेशन चल रही है ताकि मालूम चल सके कि ये जो मामला है Disproportionate एसेट का, इसमें क्या अन्य कई लोग भी इन्वॉल्व हैं और साथ ही में इन्होंने अगर ये एसेट्स बनाए हैं क्या इसके अलावा और भी इनके पास एसेट्स हैं जिनको लेकर अभी तक डिटेल्स मालूम नहीं चली है। मामला हालांकि ऐजवाल का है, लेकिन उसके बावजूद भी सिग्निफिकेंट इसीलिए है क्योंकि मामला छोटा नहीं है। करप्शन कहीं पर भी हो, करप्शन किसी भी एरिया में हो, जब भी कोई सरकारी मुलाजिम इस तरीके की करप्शन में इन्वॉल्व होता है, और यहाँ तो बात सीनियर Intelligence Officer की है, तो उसका इम्पैक्ट जो है वो तो आम आदमी के ऊपर ही पड़ता है। इसके चलते आज CBI ने जो है ये केस तो रजिस्टर कर दिया है। आने वाले दिनों में पता चल जाएगा इन्वेस्टिगेशन के दौरान कि ये मामला कहाँ जाकर रुकता है।